तो अब हमने सिस्क कंप्यूटर के बारे में बात कर ली है जिसकी फिलॉसपी होती है कि हम जो है इस पर्टिकुलर वीडियो टुटोरियल में हम आगे चलेंगे और हमारा जो दूसरा तरीके का कंप्यूटर होता है रिस्क उसके बारे में हम बात करेंगे इसमें जो है इसका फुलकौम होता है reduced instruction set computer reduced instruction set computer complex instruction set के लिए आपका CISC और reduced instruction set के लिए हम risk word का use करेंगे अब यह जो risk term है या जो reduced instruction set computer है यह term जो है वो 1980 में डेविड पैटरसन ने और जौन हनेसी ने जो है वो introduce करी थी और यह इसलिए introduce करी थी क्योंकि CISC system की जो आपका complex instruction set computer होता है उस तरीके के processor की अपनी को समझ से आई थी जो हमने पिछले वीडियो टुटोरियल में discuss करें थी अब यह जो technology है यह instruction में ज़्यादा focus करती है तो इसका काम क्या होता है कि number of cycles हमने दो design philosophy समझी थी पहला कि हम instructions एक ही instruction से ज़्यादा काम कराएंगे तो number of instructions per program हम कम करेंगे वो complex instructions at computer का architecture हो गया और यहाँ पर हम काम करेंगे दूसरी वाली चीज़ के उपर जो की होता है कि number of cycles जो है वो हमारी कम लगेंगी तो number of cycles per instruction हमारा यह कोशिश रहती है कि यह जो है यह value हमारी कम से कम हो उसको हम कम करें इसको समझते हैं तो हमने सिस्क के case में सिस्क के case में हमने एक instruction पढ़ा था और वो instruction था हमारा add और हमने यहाँ पर लिखा था 1800 कॉमा हमने लिखा था 18001 चिक है अब इस instruction को अगर मैं बोलूँगा risk में मुझे breakdown करना है तो risk में यह चार काम कर रहा था हमारा तो चार अलग-अलग instruction होंगे तो risk reduced instruction set computer में पहला एक instruction होगा जो करेगा पहले number को ले कर आएगा प्रोसेसर में तो load x कॉमा पहला वाला number था memory location 1800 पर तो एक separate instruction होगा जो की 1800 वाली memory location से प्रोसेसर के x register में data को ले कर आएगा इसके अलावा फिर एक दूसरा instruction होगा यह क्या करेगा दूसरी वाली memory location जो की 1800 1 है वहाँ से प्रोसेसर के अंदर दूसरा number ले कर आएगा और इस बार प्रोसेसर के y register में ले कर आएगा इसके बाद में तीसरा एक अलग instruction होगा जो की इन दो numbers को add करेगा तो x, y ठीक और चौता फिर एक और instruction होगा जो की अब जो result है जो मेरे x के अंदर result है इसको यह memory में वापस से store करेगा store करेगा कहां पर 1800 वाली location पर किसको store करेगा x को तो अगर मैं इसको यहां से compare करूँ तो यहां पर सिर्फ एक instruction था उसकी जगा reduce instruction set computer में मेरे पास में चार अलग-अलग instructions हो गए अब यहां पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो memory से data interchange करने के लिए data exchange करने के लिए मेरे पास में दो ही instruction है अगर मेरे को memory से data लेकर आना है तो मेरे पास में एक load instruction रहेगा और अगर मेरे को memory में data रखना है तो मेरे पास में एक store instruction रहेगा और उसके बाद में जो add x, y है इस add की जगा लेट से आपको subtract perform करना है तो आप यहाँ पे लिख देंगे subtract x, y जबकि यहाँ पे पूरा अलग instruction होता subtract और फिर आप लिखते let's say 1800 और फिर आप लिखते 1800 and 1 problem क्या है इस architecture के साथ में क्योंकि यह चार अलग-अलग काम कर रहा है तो आपका यह एक और instruction बन गया जबकि यही जो subtract काम इस पूरे के पूरे architecture में यह तीन instruction common रहते हैं और सिफ यहाँ पे क्या change हो जाता है आपका subtract 800 and 1800 1 यह दो चीज़ें आपकी आजाती है ठीक है तो एक ही instruction बहुत सारा काम करने की बजाए हमने उस एक ही काम को बहुत अलग-अलग simpler task में हमने divide कर दिया और हमारा प्रयास यह होता है इसके अंदर कि हर एक instruction जो है वो एक clock cycle या एक cycle जो है उसमें काम को perform करें तो इस instruction को भी एक clock cycle लगेगी अगले वाले instruction को भी एक cycle लगेगी तीसरे वाले instruction को भी एक cycle लगेगी यहाँ पर इसको भी एक cycle लगेगी ठीक जबकि इसी के case में अगर मैं देखू तो अगर मेरे एक इसमें simple instruction होता जो बोलता add x,18001 तो उस case में क्या हो जाता कि आप एक ही memory location से data लेके आते दूसरा वाला जो number है वो प्रोसेसर में already available था और फिर उसके बाद में result आपको प्रोसेसर के अंदर ही store करना पड़ता तो इसको execute करने में ज़्यादा time लगेगा as compared to this जबकि यह जो आपका risk का architecture होता इसमें जितने भी instructions होता है हर एक instruction जो है वो one cycle per instruction लेता है एक ही cycle लेगा हर एक instruction के लिए यही कोशिश रहती है और यह 99% ऐसा ही होता है किसी exceptional case में ऐसा नहीं होगा generally एक cycle ही लगती है हर एक instruction को execute करने में ठीक अब यहाँ पे कुछ problem भी है यहाँ पे आपका हर एक instruction जो है वो memory को reference कर सकता है जबकि यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो अगर आपको addition करना है, subtraction करना है, multiplication करना है तो वो सिर्फ और सिफ processor के अंदर ही होगा तो number memory से deal करने के लिए अलग instructions है arithmetic operations perform करने के लिए अलग instructions है और हर एक जो instruction है वो memory को reference नहीं कर सकता जबकि यहाँ पे हर एक instruction memory को reference कर सकता है तो इसके फाइदे नुकसान है फाइदा यह है कि आपका instruction जो है वो एक ही clock cycle में execute हो जाएगा नुकसान यह है कि अब आपको ज़्यादा number of instructions लगेंगे ठीक तो अब मैं बात करता हूँ इसके फाइदे की ठीक है और क्यूंकि जो task है वो simple है बहुत ही आसान है तो जो circuitry लगेगी decode करने की वो decoding unit क्या हो जाती है मेरी simple हो जाती है तो सिस्क कंप्यूटर में हमने लिखा था complex decoding unit यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा कि simple decoding unit तो decoding करना जो है वो मेरे लिए यहाँ पर आसान है ठीक है अब क्यूंकि आपके number of instructions बढ़ गए तो इसमें जो है वो ये जो complexity है वो compiler पे transfer हो जाती है तो software और डिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि जादा instructions होगे ठीक है तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ कि जादा workload है for my compiler तो मैं लिख सकता हूँ more workload for my compiler तो जादा workload मेरे compiler के पास में है अब क्योंकि यहाँ पर जो simple decoding unit है हर एक unit जो है लगबग एक जैसा काम करेगा तो जो सबसे बड़ा advantage है ये दो तो हो गए मेरे advantage और ये मेरा disadvantage था अब मैं एक और advantage लिख दे रहा हूँ वो है आपका कि pipeline जो है वो बहुत easy हो जाएगी pipeline हमारी क्यों easy हो जाएगी क्योंकि हर एक instruction जो है पहले तो लगबग बराबर time ही ले रहा है हर एक instruction एक ही clock cycle ले रहा है और दूसरा क्योंकि वो simple है decode करने में तो वो आसान है processor एक machine बना देगा एक block बना देगा जो कि memory को handle करेगा एक block बना देगे हम हमारे processor में जो कि ये arithmetic operation परफॉर्म करेगा एक block बना देगे जो memory को data जो है वापस return करने में help करेगा तो इस तरीके से जो pipelining है अब जो मेरा processor है उसकी number of stages को बराबर time execute करना ये भी possible है कि हर एक stage लगबर बराबर time ही ले और दूसरा कि वो हर एक stage specifically क्या काम करेगी ये भी बहुत ही clearly defined है तो इसी लिए आपका जो risk computer है वो हमारा pipelining को better support करता है उसमें pipelining बहुत easily implement हो जाती है अब अगर मैं दो machines को compare करूँ तो मेरे पास में एक risk वाली machine है मेरे पास में एक sysk वाली machine है तो आपको graphic में दिख जाएगा यहाँ पे मैंने लगा दिया है तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि risk computer जो है वो जो है एक ही clock cycle के अंदर instruction को execute करता है reduce instruction set computer जबकि complex instruction set computer क्या करता है complex instruction set computer takes multiple cycles उसको ज़्यादा cycles लगेंगी एक instruction को execute करने में क्योंकि हर एक instruction जो है वो बहुत सारा काम कर रहा है यहाँ पे अगर हम इरको memory को reference करना है तो सिब दो ही instruction रहेंगे load and store so only load and store memory references available here in the risk computer set जबकि complex instruction set computer में क्या होता है कोई भी instruction, any instruction can reference the memory यहाँ पे pipelining बहुत आसान होती है तो मैं लिख सकता हूँ heavily pipeline यहाँ पे जो CISC computer है यहाँ पे pipelining difficult होती है तो या तो pipelining बिलकुल होती ही नहीं है या फिर less pipelined architecture होता है CISC computer के अगर यहाँ पे आपको बहुत सारे registers के आवशकता पड़ेगी तो जो risk computer होता है उसमें multiple register sets आपके होते हैं जबकि CISC के अंदर क्योंकि बहुत सारा काम से memory सा ही हो जा रहा है तो number of register set आपको जो है कम लगेगी तो single register set, एक ही register set होता है एक register set का मतलब यह नहीं है कि एक ही register है registers होंगे लेकिन एक तरीके का एक ही set होगा यहाँ पे हमने बात करी कि जो complexity है वो किसके लिए बढ़ जाती है reduce instruction set computer में वो compiler पर complexity आ जाती है CISC पे हमने बात करी थी कि जो complexity है वो किस पे चली जाती है complexity चल जाती है आपकी decoding unit पे या micro programming unit पे तो complexity here at CISC is with the micro programming ठीक है यहाँ पे जो instructions है वो hardware सीधा सीधा आपका जो processor है उसको execute करता है जब कि CISC के अंदर एक micro programming unit और होती है जो कि इस complex task को पहले अपने अंदर ही decode करती है अंदर ही समझती है और उसको micro instructions में convert करती है तो यहाँ पे complexity यह आपकी जादा है तो instructions पहले micro programming से आपके interpret होते हैं और फिर आपके execute होते हैं यहाँ पे जो instructions है उनका size more or less एक ही बराबर होता है तो fixed format instructions होते हैं सबका exactly एक बराबर तो नहीं होगा लेकिन कोशिश यह रहती है कि जादातार instructions का size जो है वो एक बराबर जबकि यहाँ पे क्या होगा हर एक instruction का size जो है वो अलग-अलग हो सकता है तो add 1800 का अलग size है add x, 1801 का अलग size रहेगा अगर मैं लिखूंगा add x, y तो इसका size जो है वो आपका अलग रहेगा तो fixed format instructions जबकि sysk के case में आपका variable format instructions आपके रहेगा ठीक है यहाँ पे आपके number of instructions जो है वो कम होते है add कराना है तो add सिर्फ दो registers के बीच में ही possible है ठीक है अगर आप ऐसा नहीं करा सकते कि एक इसमें से memory आप दे दीजे जबकि यहाँ पे आप देखेंगे तो add में ही मेरे पास में तीन options जो है वो sysk के computer में available होते है तो obviously क्योंकि अब add ही चार तरीके से हो सकता है तो ज़्यादा instructions लगे तो large number of instructions यहाँ पे आपके number of instructions है वो कम हो साथ में जो modes है वो भी आपके risk computer में कम होते है जबकि sysk के अंदर आपके ज़्यादा modes जो है वो available होते है तो ऐसा नहीं है कि risk अच्छा है ऐसा भी नहीं है कि sysk अच्छा है हर एक company का अपना एक vision है वो उसे साथ से decide करती है कि कौन से architecture पर उसको अपना processor जो है वो design करना है तो अगर मैं example नो risk के तो arm आपकी जो advanced risk machine एक company है वो जो है वो risk architecture को ज़्यादा support करती है उसके ज़्यादा तर processor जो है वो आपके risk architecture पर ही बेज रहे है क्योंकि company के नाम में ही advanced risk machine sysk जो है वो intel की favorite है तो intel के ज़्यादा तर processors market में available हैं वो sysk computer पर आधा लेते हैं दोनों के ही अपने पाइदे नुकसान हमने यहाँ पर discuss कर ली है तो इस video को हम यहाँ पर करते हैं close, thank you so much